कि नमस्कार स्वागत आप सभी का निश्रूम पोस्ट की खास पेस का स्पोर्ट्स पोस्ट में कल SRH और GT के बीच होने वाले मुकाबले को रद कर दिया गया जिसके बाद एक एक पॉइंट दोनों टीमों में बाड़ दिया गया और उसी के साथ ही SRH तीसरी टीम बन गई जिस पर सबसे ज्यादा चर्चा यहां पर उनकी मालकिन काविया मारण की हो रही है आपको बतादे काविया मारण अपनी टीम को सुपोर्ट करने के लिए हमेशा ग्राउन पर मौजूद होती है है उनके जो रीक्शनस होते हो हमेशा वा Québec होते रहते हैं पर कल जब काविया मारा जीटी में आने से पहले SRS का वहाँ टीम का हिसा रहे चुकिए उन्होंने कप्तानी भी की थी और जब मालकिन और पूर कप्तान मिले और उन्होंने एक दूसरे को गल लगाया और एक दूसरे का हालचाल पूछा और इसका वीडियो बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है तो लोग कह रहे है कि पहली बार उन्होंने कावया मारन की आवाज सुनी जो अपने आप में बहुत दिल्चस्प है कुछ लोग कह रहे है कि ओनर ऐसी होनी चाहिए जो अपने पूर खिलाडियों से ऐसे मिले और आपको कि उनके लिए खुशी का मौका था कि उनकी टीम कौलिफाइ कर गई मैच भले ही नहीं हुआ पर SRS को उसका फायदा मिला और GT के दो मुकाबले जो हैं वो रद हो गए और पिछला मुकाबला भी बारिश और तूफान की वे मैच भी जीत लेते हैं तो वो टॉप टू की जो लडाई है ना उसमें भी वो आ सकते क्योंकि राजस्थान का अगला मुकाबला है के के आर के साथ जो बहुत ही टॉफ मुकाबला कह सकते हैं और राजस्थान अपने पिछले चार मुकाबले हार कर आ रही है और उसके लिए आसान नहीं होगा अगर राजस्थान हारती हो और एसारस जीती है तो टॉप टू में एसारस के जाने के बहुत जादा चांस है और जो टीम टॉप टू में रहती है वो जादा तर ऐसा ही होता है कि वही टीम चैंपियन बनते हैं तो यानि कि एसारस के पास इस बार ट्रॉफी जीतने का बहुत बड़ा मौका है पर कल मैच रद दुआ पर काव्या जो उनकी एसारस की ओनर है जिस तरीके सुनों वो केन विल्यम संथ से मिली उसका वीडियो बहुत तेजी से